आज की इस video ke andar doston main aapko batane wala hun ki Google Pay को कैसे चलाते हैं। अगर आप भी Google Pay चलाना चाहते हैं, आप इसमें अपनी बैंक को ऐड करके पैसे वगैरह ट्रांसफ़र करना चाहते हो या फिर पैसे लेना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें आप कैसे करेंगे, आज की इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में Google Pay App को डाउनलोड कर लेना है। आपको इसकी लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आप इस ऐप को लेटेस्ट वर्जन में डाउनलोड कर लोगे। साथ ही अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो आप इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और यहाँ से इसे अनइंस्टॉल कर देंगे। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपसे ये जो भी परमिशन मांगे उसे आपको अलाउ कर देना है और यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। साथ ही मैं आपको बता दूं कि आपको अपना वही वाला मोबाइल नंबर डालना है जो मोबाइल नंबर आपकी बैंक में लगा है। उसके बाद आप जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर अपनी एक ईमेल आईडी चूज़ करनी होगी। मेरे सामने मेरी ईमेल आईडी चूज़ हो गई है, तो इस पर क्लिक करके मैं यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद मेरे मोबाइल नंबर के द्वारा इसे वेरीफाई किया जाएगा और फिर जो मेरा अकाउंट है वो इसमें बन जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Google Pay के अंदर हमारा अकाउंट बन गया है। तो इस प्रकार से आप इसमें सबसे पहले अपना अकाउंट बनाएंगे और अब आपको इसमें अपनी बैंक को ऐड करना होगा। तो बैंक ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है या फिर आप इस पर क्लिक करेंगे, सेंड मनी पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपनी बैंक को ऐड कर लेंगे। तो जिस भी बैंक में आपका खाता है उस बैंक को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आपको इंडिया की सभी बैंक्स यहाँ पर मिल जाएंगी। अगर आपको इस प्रकार से नहीं मिल रही है तो आप अपनी बैंक का आप यहाँ पर नाम सर्च कर दोगे। जैसे मेरा खाता बैंक ऑफ इंडिया में है तो मेरे सामने बैंक ऑफ इंडिया आ गई है, मैं इस पर क्लिक करूंगा। उसके बाद मेरे मोबाइल नंबर के द्वारा मेरे अकाउंट को खोजा जाएगा और जैसे ही मैं सारी चीज़ें अलाउ कर दूंगा तो जो भी इस मोबाइल नंबर के द्वारा बैंक ऑफ इंडिया में मेरा अकाउंट ओपन होगा वो मेरे सामने आ जाएगा। बैंक ऑफ इंडिया में इस मोबाइल नंबर से दो अकाउंट ओपन है तो वो यहाँ पर आ गए हैं। आपको अपना अकाउंट चूज़ करना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ स्टार्ट पर क्लिक करेंगे और अब आप यहाँ पर अपने डेबिट कार्ड की डिटेल्स को डालकर अपना बैंक का यूपीआई पिन बना लोगे। अगर आपने पहले से अपनी बैंक का यूपीआई पिन नहीं कभी बनाया होगा तो आपको यहाँ पर उसका यूपीआई पिन बनाना होगा। तो यूपीआई पिन बनाने के लिए आपको यहाँ पर अपने डेबिट या एटीएम कार्ड की डिटेल्स को डालना होगा। तो जो आपका एटीएम कार्ड है उसके लास्ट के सिक्स डिजिट आप यहाँ पर डालेंगे, उसकी एक्सपायरी यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर एरो पर क्लिक कर देंगे। साथ ही कुछ बैंक्स में आधार कार्ड से भी यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन दिया जाता है। तो अगर आपकी बैंक दे रही है आधार कार्ड से बनाने का तो आप आधार कार्ड से भी एटीएम पिन बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर एटीएम कार्ड की डिटेल्स डाल दी है, सेंड पर क्लिक करूँगा।
उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट पिन पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा जो कि ऑटो फिल हो जाएगा। उसके बाद आपको सही के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने कार्ड का यहाँ पर फोर डिजिट का पिन डालना होगा। मतलब जो आपका कार्ड है, एटीएम कार्ड है, और उस कार्ड से आप एटीएम मशीन से जो पिन डालकर पैसा निकालते हैं वही पिन आपको यहाँ पर डालना होगा। मैं आपको बता दूं कि हर एक बैंक ये पिन आपसे नहीं मांगती है, लेकिन मेरी बैंक मांग रही है तो मुझे उसका पिन यहाँ पर डालना होगा। और पिन डालने के बाद आप सही के बटन पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन आ जाएगा और आप अपनी इस बैंक का जो भी यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं वो आप बना लेंगे। ये यूपीआई पिन आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाना होता है क्योंकि इसी से सारी ट्रांजैक्शन होती हैं। जब भी आप किसी को पैसे भेजोगे तो वहाँ पर आपको यही यूपीआई पिन डालना होगा। अगर बैंक का बैलेंस चेक करोगे तो वहाँ पर भी आपसे यही यूपीआई पिन मांगा जाएगा। एक बार यूपीआई पिन डालने के बाद जैसे ही आप सही के बटन पर क्लिक करोगे तो कंफर्मेशन के लिए अपना यही यूपीआई पिन आपको यहाँ पर दोबारा डालना होगा। और दोबारा डालने के बाद जैसे ही आप सही के बटन पर क्लिक करोगे तो आपकी बैंक का यूपीआई पिन सेट हो जाएगा और आपकी बैंक इसमें ऐड हो जाएगी। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इसमें अपनी बैंक को ऐड कर लेंगे और उसका यूपीआई पिन भी सेट कर लेंगे। इसके बाद अब आप जिसे भी पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप क्यूआर से करना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैमरा की परमिशन दे देनी है और कुछ इस प्रकार से क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है। इसके बाद अगर आप कॉन्टैक्ट से पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको पे कॉन्टैक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ से आप परमिशन दे देंगे और आपके सभी कॉन्टैक्ट आपके सामने आ जाएंगे और जिसको भी आप पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसे कर सकते हैं। अगर आप किसी को मोबाइल नंबर पर भेजना चाहते हो तो आपको पे फ़ोन नंबर पर क्लिक करना है। यहाँ पर उसका फ़ोन नंबर डाल देना है और आप फ़ोन नंबर से भी भेज पाएंगे। बैंक में भी आप इस पर क्लिक करके ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको यूपीआई आईडी और यूपीआई नंबर का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं तो आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको मोबाइल रिचार्ज का भी ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ मोबाइल रिचार्ज पर क्लिक करेंगे और जिसका भी रिचार्ज करना चाहते हैं उसका नंबर डालेंगे और मोबाइल रिचार्ज आप कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आप अपनी हिस्ट्री वगैरह देखना चाहते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं। सी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पर क्लिक करना है और जितने भी ट्रांजैक्शन आपने किए होंगे वो सभी ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। अगर आप अपनी बैंक का बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो आप चेक बैलेंस बैलेंस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से चेक कर पाएंगे। लेकिन अभी मेरे बैंक में नेटवर्क थोड़ा डाउन है, मतलब सर्वर डाउन है, इसीलिए अभी बैलेंस चेक नहीं होगा। जैसे ही बैंक में ये इशू रिजॉल्व हो जाएगा तो मेरी बैंक का बैलेंस पता चल जाएगा। तो इस प्रकार से आप गूगल पे को यूज कर सकते हैं, जिसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका क्यूआर कोड और आपकी यूपीआई आईडी यहाँ पर दिख जाएगी और इससे आप किसी से पैसे भी ले सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप उसे हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।